Hello and welcome to my channel. मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं बहुत ही डिफरेंट तरह की पराठे बना रही हूँ तो बहुत टेस्टी बनता है। इस तरह से बनाइए तो बच्चे बाहर का खाना ही भूल जाएँगे। तो बनाना कैसे है उसके लिए पहले मैं दो कटोरी आटा लूँगी और उसके बाद थोड़ा सा सूजी, एक चौथाई सूजी लेना है और एक चौथाई इसमें बेसन लेना है। तो क्वांटिटी अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं और दही लेना है इसमें खट्टा के लिए। तो सॉफ्टनेस के लिए, इसमें टेस्टीपन के लिए और बहुत अच्छा लगता है। स्किप मत करिएगा। ये अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट है। एक कटोरी मैंने दही लिया है, अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट लिया है, थोड़ा सा हल्दी और ये अजवाइन है, इसको हाथ से मैश करके डाल देना है आपको। और इसके बाद इसमें कुछ मसाले भी ऐड करना है, थोड़ा सा नमक नमक अपने हिसाब से आप डालिए। और इसमें जीरा धनिया का पाउडर है, आप चाहें तो इसमें स्किप कर सकते हैं, आपको अगर पसंद नहीं है मसाला तो इस तरह से मसाले वाले रोटी बनाइए, बहुत टेस्टी लगेगा। आप बाहर का खाना बच्चे भूल जाएँगे तो घर पे कभी-कभी बनाया करिए। तो बनाना कैसे है, इस तरह से मैंने आटा को गूंद ली है। गूंदने के बाद इसमें थोड़ा सा एक चम्मच देसी घी डालना है और उसके बाद इसको और हाथों से मैश करना है और इसको रेस्ट के लिए कम से कम दस मिनट के लिए रख दीजिएगा और उसके बाद आटा फूल जाएगा। फिर आप, आप इसको चाहे तो पूड़ी का भी बना सकते हैं। तो मैंने पराठा बनाया है। तो उसके बाद इसको बेलिए। थोड़ा सा इसमें जो लोई होता है वो थोड़ा सा रोटी से थोड़ा बड़ा रखना है और उसके बाद इसमें थोड़ा सा कलौंजी, जिसे काला जीरा भी बोलते हैं, मंगरेल भी बोलते हैं, तो इसको लगा लीजिए इसमें। और आप चाहें तो ऊपर से धनिया भी लगा सकते हैं, पुदीना भी लगा सकते हैं, हरी मिर्च भी लगा सकते हैं, या फिर थोड़ा सा आप चाहें तो हल्का सा लाल मिर्च भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, मतलब बुक सकते हैं। तो ये देखिए इसमें आप गे आप चाहें तो देसी घी लगा के इसको बटर से या फिर साधारण सा जो हम लोग तेल जो खाते हैं रोज डेली यूज़ पे, रिफाइंड तेल, वो भी आप यूज़ यूज़ कर सकते हैं। तो आपको जो पसंद है आप इसमें लगा के खा सकते हैं पराठे का। आप चाहे तो सादा भी आप इसको रख सकते हैं। तो हर ये में अच्छा लगता है। तो इस तरह से गर्मा गर्म इसको अलट पलट करके सेकिए और इसका आनंद उठाइए। तो मैंने आज बंदा गोभी का सब्ज़ी बनाया था आलू के साथ, तो उसके साथ मैंने इसको सर्व किया है। आप टमाटर की चटनी के साथ खाइए, आप नॉर्मल चाय के साथ खाइए, हर चीज़ के साथ अच्छा लगता है। दही के साथ भी आप खा सकते हैं। तो इसी तरह से मेरे चैनल को सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video. Bye.